सभी कर्मचारी साथियों को नमस्कार। एक बार पुनः आप सभी का Shiksha Samachar में हार्दिक स्वागत। मैं गजेंद्र बिश्नोई IFMS 3.0 सीरियल में एक नया वीडियो लेकर के आपके साथ हाजिर हूँ। साथियों, आप लोगों को यदि बेसिक अपडेट करना है, किसी कर्मचारी का स्थायीकरण हुआ है या किसी कर्मचारी के एसीपी लगी या किसी भी कारणवश यदि उनके बेसिक में कोई ना कोई अपडेशन करना है, तो वो आप लोगों को पहले पे मैनेजर पे करना होता था, फिर आप डाटा पुलअप करते थे और IFMS पे हो जाता था। अब IFMS पर ही ऑप्शन दे दिया गया है, पे मैनेजर से पुलअप करने की आवश्यकता नहीं है। हमने पे मैनेजर से संबंधित वीडियो बना रखा था। अभी हम लोग IFMS 3.0 पर आप सीधा ही डीडीओ लॉगिन से किस प्रकार से बेसिक अपडेट कर सकते हैं उसके बारे में इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। सबसे पहले ही आप लोगों को sso id से लॉगिन हो जाना है या वर्क स्पेस पे आ जाएंगे। यहाँ पे साथियों आप लोगों को डीडीओ रोल में जाना है। ये बेसिक अपडेट का कार्य कहाँ होना है, डीडीओ रोल में जाएंगे आप लोग। डीडीओ रोल, कई साथी यहाँ डेस्क वन एचओ में चले जाते हैं, फिर कहते हैं कि हमारा अपडेट नहीं हो पा रहा है, साइट ठीक नहीं चल रही वगैरह वगैरह। तो आप लोगों को किस में जाना है साथियों, शुरुआत से डीडीओ रोल में जाएंगे। डीडीओ रोल में साथियों आप लोग जब जाते हैं तो वही वापस एम्प्लॉय मैनेजमेंट, एम्प्लॉय मैनेजमेंट से जाते ही आप लोग यहाँ पे पहुंच जाते हैं। यहाँ आप लोगों को साथियों क्या करना है, एम्प्लॉय मॉडिफिकेशन जो ऑप्शन है उसमें सबसे नीचे आता है पे एंटाइटलमेंट। आप लोगों को यहाँ पे क्लिक करना है। जैसे ही आप यहाँ क्लिक करते हैं तो आपके जो भी कर्मचारी उनकी लिस्ट आ जाती है, उसमें से उस कर्मचारी को ढूंढिए जिसके आपको बेसिक अपडेट करना है। यहाँ जो आईडी दिख रही है इस आईडी पे आप क्लिक करते हैं तो उसका पहले क्या बेसिक वो दिखाएगा, लेकिन आपको जैसे मुझे इन व्यक्ति का बेसिक अपडेट करना है तो यहाँ पीछे मॉडिफाई का ऑप्शन आ रहा है, मैं इस मॉडिफाई पे क्लिक करूंगा। मॉडिफाई पे क्लिक करते ही साथियों उसकी वर्तमान क्या स्थिति वो दिखेगी, उनका यहाँ आईडी दिखेगा, उनका नाम दिखेगा। यहाँ उनका वर्तमान स्टेटस फिक्स्ड है, यानी वो प्रोबेशन में थे इसलिए उनको फिक्स्ड मिल रहा था वगैरह, ये आप लोगों को दिखेगा। इसे अपन लोगों को अपडेट करना है। इसको आप स्क्रॉल डाउन करते हैं तो वर्तमान की उनकी स्थिति दिखा देती है, बेसिक इतना, डीए इतना, ये इतना, ये इतना। अभी जो साथी हैं उन्होंने डीए और एचआरए तो ऐड कर दिया था, लेकिन बेसिक है वो अपडेट नहीं कर पाए थे। बेसिक है वो प्रोबेशन के अनुसार ही आ रहा है। तो अब आपको क्या करना है, आप लोग इसको स्क्रॉल डाउन करिए और यहाँ पे आप लोगों को फिक्स्ड की जगह सेवंथ करना है। सेवंथ पे कमीशन के अनुसार अपन उनको पेमेंट देना चाह रहे हैं तो सेवंथ करिएगा। सेवंथ करने के बाद आप लोगों को साथियों date of entry existing pay band and grade pay, इस ग्रेड पे में या ये जो आप बेसिक अपडेट कर रहे हैं वो उनको कब से दे होना है, ये साथियों 1 फरवरी 2024 से पहले की डेट अपने को नहीं दिखा रहा है, क्योंकि फरवरी 2024 से ही IFMS 3.0 है वो एक्टिव हुआ है। तो आप लोग 1 फरवरी 2024 ही कर पाएंगे, उसके पहले की डेट अपडेट करने के लिए IFMS पर जब भी अपडेशन आएगा हम आपको इन्फॉर्म करेंगे। फिर आपको पे स्केल या लेवल सेलेक्ट करना है। साथियों कईयों के दिक्कत ये आती है कि आप लोग एल एट या एल टेन, एल ट्वेल्व जो भी करना चाह रहे हैं वो पहले से ही है, आपको यदि यहाँ बेसिक अपडेट करना है तो एक बार लेवल को सेवन करिए या नाइन करिए, एक बार चेंज करिए, फिर वापस उसी लेवल पे आइए तो आपका बेसिक अपडेट करने में सहूलियत रहेगी। वरना यहाँ आप लोग एड एल को चेंज नहीं करते हैं और सीधा यहाँ कोशिश करते हैं तो कुछ भी नीचे नहीं खुल पाता है। उसका इलाज ये है कि आप लोग यहाँ पे एक बार लेवल को चेंज करिए, फिर वापस वो लेवल लाइए जो आप रखना चाह रहे हैं। वो लेवल सेलेक्ट कर लिया। लेवल सेलेक्ट करने के बाद आप लोगों को साथियों बेसिक उस लेवल के अनुसार जो भी बेसिक्स है वो आपको यहाँ दिखेंगे। आप कौन सा बेसिक रखना चाह रहे हैं, जो मिनिमम बेसिक होता है वो आ जाता है। अपने को यदि उसके अगला बेसिक लेना है तो आप लोग इसको अपडेट करेंगे। देखिए मैं यहाँ बेसिक को चेंज कर देता हूँ। चेंज करने के बाद डीए रेट मैं चेंज कर देता हूँ, हाउस रेंट मुझे चेंज करना है, उसके बाद रिकैलकुलेट करना है। जैसे ही मैं रिकैलकुलेट करता हूं तो रिकैलकुलेट करने पे ये दो तीन तरह के ऑप्शन आपको दिखते हैं कि आप एक बार रिकैलकुलेट कर सकते हैं वगैरह वगैरह। तो आप रिकैलकुलेट करने के बाद आप लोगों को यहाँ दिखाई देता है कि ये रिकैलकुलेशन होने के बाद आपका बेसिक इतना होगा, डीए इतना होगा, एचआर इतना होगा, ये ठीक है, आपको लगता है कि ये सही है तो आप इसको स्क्रॉल डाउन करिए और आपसे ये आदेश मांगेगा अपडेट पे एंटाइटलमेंट डिटेल्स, यहाँ पे आपको क्लिक करना है। ये करने के बाद आप लोगों के पास ये आएगा, इसको यस करिए। यस करते ही सक्सेसफुली हो जाएगा सेव्ड। सक्सेसफुली होने के बाद आप वापस यहाँ जाकर के चेक कर सकते हैं। चेक करते हैं साथियों, देखिए ये इनका बेसिक है वो चेंज हो चुका है, सत्ताईस हजार आ गया। पहले कितना था, अठारह हजार। अपन ने जब शुरुआत में इनका बेसिक देखा तब कितना था, अठारह, और अब कितना हो गया, सत्ताईस हजार। तो बेसिक अपडेट करने का नॉर्मल सा प्रोसेस है, कोई ज्यादा लंबा प्रोसेस नहीं है। तो इस प्रकार से आप यदि बेसिक अपडेट में करने के बाद आपका डीए और एचआरए ये ठीक से नहीं है, नहीं होने की स्थिति तब बनेगी जब आप इनको ऐड करते हैं तो वहां फॉर्मूला बेस्ड ऐड करना चाहिए। फॉर्मूला बेस्ड यदि आप ऐड करते हैं तो बेसिक चेंज होते ही ये ऑटो चेंज हो जाते हैं, है ना। यदि आपके वहां बेसिक चेंज कर रहे हैं तो डीए और एचआरए ऑटो चेंज हो जाएंगे। आपको जीपीएफ कटौती, आरजीएसएस कटौती, ये चीजें यदि अपडेट करनी है, ये तो था बेसिक अपडेट करने का प्रोसेस। इन सभी को अपडेट, जैसे डीए को अपडेट करना हो, एचआरए को अपडेट करना हो, जीपीएफ कटौती अपडेट करना हो, आरजीएसएस कटौती अपडेट करना हो, इनकम टैक्स की कटौती को अपडेट करना हो, उसके संबंध में मैं साथियों एक अलग से वीडियो बना के डाल रहा हूं, आप उस वीडियो को देख सकते हैं। उसमें सारी कटौतियों को और इन अलाउंस को एडिट करने का या इन अलाउंस को डिलीट करके दोबारा जोड़ने का जो भी प्रोसेस है, इसमें एक एलआईसी कटौती और होती है। एलआईसी को कैसे ऐड करते हैं, उसको कैसे हटाते हैं, उसको कैसे अपडेट करते हैं, उसका भी साथियों मैंने अलग से वीडियो बना रखा है। यानी IFMS 3.0 से संबंधित जो भी अपडेट्स आ रही है उसके संबंध में हम लोग वीडियोस डाल रहे हैं। तो आप लोगों को जिस प्रकार की जैसी समस्या है वैसा आप लोग हमारी प्लेलिस्ट को देखिएगा, उसमें से उस तरह का आप लोग वीडियोज देख सकते हैं। एक बार पुनः आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।